Hello friends, very good morning to love you and welcome. दोस्तों, Bihar paramedical counselling 2021 के संबंध में आप सभी के द्वारा लगातार कमेंट किया जाता है कि बिहार पैरामेडिकल का काउंसलिंग कब से शुरू होगा। दोस्तों, पिछले वाले वीडियो में हमने आप सभी को बताया कि इसके लिए सबसे पहले अधिसूचना जारी होगा, उसके बाद कॉलेज चॉइस रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया होगी, इसके बाद काउंसलिंग होगा। तो अधिसूचना दिसंबर के दूसरे सप्ताह तक जारी होगा, इसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन और कॉलेज चॉइस सबमिट होगा और दिसंबर के तीसरे सप्ताह या फिर कहे तो दिसंबर के अंतिम सप्ताह में एडमिशन के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी। तो इससे पहले आप सभी को क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स पहले से तैयार करके रख लेना है, जिससे कि काउंसलिंग के समय आप सभी को कोई भी परेशानी न हो। तो इसलिए आप सभी इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप सभी को पहले से तैयार करके रख ही लेना है। तो काउंसलिंग के समय जितने सारे डॉक्यूमेंट्स आप सभी को लगने वाले हैं उसका लिस्ट हम तैयार करके रखे हैं। इसमें आपका पहला डॉक्यूमेंट्स होगा ऑनलाइन आवेदन की डाउनलोड प्रति एवं आवेदन शुल्क राशि की हार्ड कॉपी आप सभी को इसकी छाया प्रति लगेगा। जो रिसिप्ट होगा पेमेंट का वो रिसिप्ट प्रति और आप सभी का आवेदन प्रति लगेगा। इसके बाद मैट्रिक का जो है प्रवेश पत्र, अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र आपका लगेगा, यानी कि एडमिट कार्ड, मार्कशीट और जो मूल प्रमाण पत्र होता है, सर्टिफिकेट होता है, वो आप सभी को ले जाना होगा काउंसलिंग के समय और ये सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे। इसके बाद अगर आपके पास मूल प्रमाण पत्र नहीं है तो आप जो है इसके बदले में प्रोविजनल प्रमाण पत्र ले जा सकते हैं। इसी तरीके से इंटरमीडिएट का भी प्रवेश पत्र, अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र, एडमिट कार्ड, मार्कशीट और मूल प्रमाण पत्र जो सर्टिफिकेट होता है वो आप सभी को लेकर के जाना होगा। अगर आपका इंटर का भी मूल प्रमाण पत्र नहीं है आपके पास तो आप इसके बदले में प्रोविजनल सर्टिफिकेट लेकर के जा सकते हैं। इसके बाद जो सबसे ज़रूरी चीज़ें हैं यहाँ पर महाविद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र यानी कि C L C, C L C यानी कि कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट आप सभी को मिला होगा। अगर आप मैट्रिक पास किए हैं या फिर इंटर पास किए हैं तो आप सभी को लास्ट कॉलेज से आप सभी को सी एल सी मिला होगा। मैट्रिक पास किए हैं तो आप सभी को यहाँ पर एस एल सी मिला होगा। अगर इंटर पास किए हैं तो आप सभी को सी एल सी मिला होगा। अगर आप कहीं पर एडमिशन ले रखे हैं तो आप सभी को वहाँ से एडमिशन रद्द करवाना होगा, तो वहाँ से आप सभी को टीसी मिल जाएगा, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट मिल जाएगा, तो इससे भी आपका एडमिशन हो जाएगा। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, आपका जो है यहाँ पर सीएलसी या टीसी लगेगा ही लगेगा। इसके बाद आपका प्रवजन प्रमाण पत्र, जो अभ्यर्थी इंटर पास आउट हुए हैं उनको यहाँ पर प्रवजन प्रमाण पत्र बोर्ड की ओर से मिलता है, ठीक ना। जो आपके कॉलेज में ट्रांसफ़र होता है उसके बाद कॉलेज द्वारा आपको मिलता है, जो बोर्ड द्वारा निर्गत होता है। तो ये जो है आप सभी को प्रमाण पत्र, प्रवजन प्रमाण पत्र यानी कि माइग्रेशन प्रमाण पत्र आप सभी को यहाँ पर लगेगा।
इसके बाद चरित्र प्रमाण पत्र, करेक्टर सर्टिफिकेट। इसके अलावे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का पार्ट ए और पार्ट बी, इसका जो है आप सभी को फोटो स्टेट लगेगा। इसके बाद रैंक कार्ड जो आप सभी DCC paramedical, paramedical post matric या फिर पीपीई की बात करें तो उसका जो रैंक कार्ड आप सभी डाउनलोड करें किए होंगे तो वो रैंक कार्ड आप सभी को लगेगा। इसके बाद ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग जो आप करेंगे उसका रिसीविंग लगेगा, यानी कि स्लिप आप सभी को लगेगा। तो ये जो है सबसे पहले अभी काउंसलिंग प्रक्रिया जो स्टार्ट होगी तो इसमें सबसे पहले नोटिफिकेशन जारी होगा। नोटिफिकेशन हम आपको बताएं कि दिसंबर के दूसरे सप्ताह तक आने की पूरी उम्मीद है, दूसरे सप्ताह तक प्रकाशित होगा। उसके बाद जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग सबमिट होगा। आपके रैंक के आधार पर आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा उस कॉलेज को आप सभी को चॉइस करना है, ठीक ना। इसके बाद वो कॉलेज अलॉट होगा तो अलॉटमेंट लेटर भी आप सभी को यहाँ पर लगेगा। इसके बाद जो है जो कॉलेज अलॉट होता है उस कॉलेज में नामांकन के लिए काउंसलिंग होगा, ठीक ना। उस समय जो है आप सभी को ये सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर ले करके जाना होगा। काउंसलिंग आपका ऑफलाइन होगा, लेकिन उसके लिए रजिस्ट्रेशन जो आप करेंगे ये ऑनलाइन होगा। आगे हम आप सभी को बताते रहेंगे समय समय पर। इसके बाद जो स्टूडेंट के पास समस्या आती है काउंसलिंग के समय, वो है जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र को लेकर, क्योंकि उस समय अगर आप इसको बनवाते हैं तो 10 दिन का समय लगेगा, तब तक में काउंसलिंग समाप्त हो जाएगी। इसलिए हम आपको बताएं कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स है इसको आपको पहले से तैयार करके रख लेना है, जिससे कि आपका ये 10 दिन का समय बर्बाद ना हो और ऐसे में आपका काउंसलिंग छूटे नहीं। इसलिए जाति, आवासीय और आय प्रमाण पत्र करंट एक साल के अंदर वाला आपके पास होना चाहिए। अभी आप दोबारा फिर से ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए तो आप सभी का जो है 10 दिन में बन करके तैयार हो जाएगा। कैसे बनाना है, अगर आप अपने मोबाइल से ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप चेक करके ज़रूर ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए। इसके बाद जो स्टूडेंट ईबीसी कैटेगरी के हैं इनको ईबीसी सर्टिफिकेट यहाँ पर देना होगा, तभी जो है ईबीसी कैटेगरी का लाभ ले पाएंगे। इसके बाद चिकित्सा प्रमाण पत्र जो मेडिकल सर्टिफिकेट होता है ये आप सभी को बनवा करके रख लेना है, किसी भी सरकारी हॉस्पिटल से आप बनवा सकते हैं। इसके अलावे आप सभी को शपथ पत्र जमा करना होगा। शपथ पत्र ये होता है कि आप एक जो है कोर्ट से बनवा सकते हैं या फिर कहे तो फॉर्म आपको मिल जाएगा, उसको भी आप जो है वेरीफाई करवा लेंगे कोर्ट से, तो वो भी आपका काम चल जाएगा। लेकिन अगर आप कोर्ट जाते हैं और वहाँ बोलते हैं किसी भी अधिवक्ता से कि हमको शपथ पत्र बनवाना है एडमिशन के लिए, यहाँ पर हमको एडमिशन लेना है, तो वो आधे घंटे में बना करके देगा, तो ये आपका ठोस काम होगा। तो ये जो है आपका समय बचा देगा। जाति आवासीय आय प्रमाण पत्र, इसके बाद जो है शपथ पत्र जो आप बनवाएंगे काउंसलिंग के समय, उस समय आपको ये समय आपको एक्स्ट्रा खर्च नहीं करना पड़ेगा।
इसके बाद जो आप सभी को डॉक्यूमेंट्स लगने वाला है, यहाँ पर देखिए पहचान पत्र या फिर आधार कार्ड का फोटोकॉपी। इसके बाद अगर कोई दिव्यांग कैंडिडेट है तो दिव्यांग सर्टिफिकेट या फिर कहे तो स्वतंत्रता सेनानी के कोई स्टूडेंट है तो वो सर्टिफिकेट उसको देना होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि वर्तमान का स्वहस्ताक्षरित छाया प्रति छः फोटो आप सभी को लेकर के जाना होगा और ये फोटो जो है आपका वही वाला होना चाहिए जो आप ऑनलाइन अप्लाई करते समय दिए थे। इसके बाद आप सभी को ये भी ध्यान में रखना है कि Bihar paramedical counselling 2021 में सभी प्रमाण पत्र जो है स्वअभिप्रमाणित होना चाहिए और ये ओरिजिनल होना चाहिए, ठीक ना। जितना भी आप सभी डॉक्यूमेंट्स सभी ऊपर देखे हैं ये सभी आपका ओरिजिनल होना चाहिए और ये जो है स्वअभिप्रमाणित होना चाहिए। स्वअभिप्रमाणित आप, आप जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स पर ही नहीं करेंगे, बल्कि जो छाया प्रति होगा उस पर आप सभी को स्वअभिप्रमाणित करना है, अपना हस्ताक्षर करना है और जिस क्रम में ऊपर हम सजाए हुए हैं उसी क्रम में आप सभी को छः छः प्रति करवा करके पहले से रख लेना है। दोस्तों आपको इसके लिए अपने गूगल में आना है और सर्च करना है Kosi study dot com. आप देख लीजिए, आपको इसी तरीके से सर्च करना है Kosi study डॉट कॉम। आपका पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप सभी ऊपर में ही देखेंगे Bihar paramedical counselling 2021 संपूर्ण जानकारी दी गई है। आपको इस लिंक को ओपन करना है। यहीं पर हम सारी जानकारी अपडेट किए हुए हैं। आप सभी देखेंगे क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, कब से काउंसलिंग स्टार्ट हो सकती है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर हम बताए हुए हैं। आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं या फिर अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं ले सके हैं तो स्क्रीनशॉट आप यहाँ पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। तो आप सभी यहाँ पर ज़रूर विजिट कीजिए।